हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार आप लोगों के लिए science and technology की जो क्लासेस हैं वो लेकर के आ रहा हूं। ये क्लासेस उन सभी विद्यार्थियों के लिए इंपॉर्टेंट है जहां कहीं भी सिलेबस में science या science and technology आपके पोर्शन दे रखा हो, चाहे वो फर्स्ट ग्रेड हो, सेकंड ग्रेड हो या कांस्टेबल, पटवारी, ग्राम सेवक, RAS, cet, सभी एग्जाम्स के लिए ये क्लासेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम लोग बात कर रहे हैं science and technology के अंतर्गत defense technology की, यानी रक्षा प्रौद्योगिकी के बारे में। और रक्षा प्रौद्योगिकी के अंतर्गत हम लोग जो कुछ महत्वपूर्ण मिसाइलें हैं उनके बारे में बात कर रहे थे। कल लास्ट में हमने के फिफ्टीन सागरिका जो मिसाइल है उसके बारे में बात करी थी और इस मिसाइल को पनडुब्बी से प्रक्षेपित किया जाता है और ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। शौर्य मिसाइल जो है इसका ही जमीनी संस्करण है। इसके रेंज की बात की जाए तो 700 किलोमीटर इसकी रेंज है और नाभिकीय हथियारों को ले जाने में ये सक्षम है और दो चरण वाला जो ठोस प्रणोदक होते हैं उनका इसके अंदर उपयोग किया जाता है। अब चलिए हम अगला जो हमारी मिसाइल है, अगली जो मिसाइल है उसके बारे में पढ़ते हैं। तो आप सभी लोग जो है अपनी कॉपी के अंदर हेडिंग डालेंगे जल्दी से के फोर। कौन सी मिसाइल? के फोर। कल जो मिसाइल थी वो के फिफ्टीन थी, ठीक है। चलिए तो के फोर के बारे में बात करते हैं। देखिए ये जो के फोर मिसाइल है, इस के फोर मिसाइल की बात की जाए तो यह भी पनडुब्बी से प्रक्षेपित की जाने वाली और नाभिकीय क्षमता वाली एक बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है। जो इसके लिए प्रक्षेपण पनडुब्बी है वो आईएनएस अरिहंत जो है उससे किया गया था, यानी जो इसके लिए परीक्षण किया जाता है, टेस्टिंग की जाती है, वो पनडुब्बी कौन सी यूज की गई थी तो आईएनएस अरिहंत एक पनडुब्बी है, उससे जो है इसको प्रक्षेपित किया गया था। और इसके अंदर बूस्ट ग्लाइड फ्लाइट, क्या बूस्ट ग्लाइड फ्लाइट प्रोफाइल्स जो है वो सुविधा है, और जिसके माध्यम से क्या होता है कि जो बैलिस्टिक मिसाइल है उस बैलिस्टिक मिसाइल रोधी प्रणाली को भी इसके अंदर धोखा दिया जा सकता है। समझ में आई बात? मतलब ये जो है बेसिकली जो बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने वाली प्रणाली है उसको भी धोखा देने में सक्षम है। कौन? तो ये हमारी के फोर मिसाइल जो है वो, ठीक है। तो चलिए आप के फोर के बारे में लिखेंगे कि पनडुब्बी से पनडुब्बी से प्रक्षेपित, पनडुब्बी से प्रक्षेपित की जाने वाली, की जाने वाली तथा नाभिकीय तथा नाभिकीय नाभिकीय क्षमता वाली यानी न्यूक्लियर कैपेसिटी, ठीक, उन हथियारों को ले जा सके, नाभिकीय क्षमता वाली बैलिस्टिक बैलिस्टिक मिसाइल है। ठीक, कैसी मिसाइल है? बैलिस्टिक मिसाइल है। नेक्स्ट लिखेंगे परीक्षण पनडुब्बी, परीक्षण पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत, आईएनएस अरिहंत, ठीक, आईएनएस अरिहंत से किया गया। क्लियर, ये याद रखेंगे। नेक्स्ट, इसमें जो एक न्यू प्रणाली है और वो कौन सी है? बैलिस्टिक मिसाइल रोधी प्रणाली को भी धोखा दे सके वो वाली टेक्निक। और वो कौन सी टेक्निक है? तो इसमें boost glide boost glide flight flight profiles, ठीक है। तो देखिए बूस्ट ग्लाइड फ्लाइट प्रोफाइल्स सुविधा है, सुविधा है जो कि क्या करेगी, तो जिससे इस सुविधा से क्या होगा, तो जिससे यह किसी यह किसी भी बैलिस्टिक किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल रोधी बैलिस्टिक मिसाइल रोधी प्रणाली को धोखा, ठीक है, बैलिस्टिक मिसाइल को धोखा दे सकती है, दे सकती है। तो ये है के फोर मिसाइल जिसके बारे में आपको याद रखना है। और के फोर मिसाइल एक ऐसी मिसाइल है जिसके अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनता है वो इस पॉइंट को लेकर ही बनता है कि इसके अंदर boost glide flight profile, boost glide flight profile, इसका मतलब यह है बेसिकली कि वो नॉर्मल स्पीड से जब उड़ रही होती है और फिर एकदम से जो है ये टेक्निक होने के कारण इसके अंदर जो बैलिस्टिक मिसाइल रोधी प्रणाली है वो अगर वहां पर है तो ये इतना फास्ट चली जाती है कि पता ही नहीं चलता है कि जो है आपका जो सिस्टम होता है जो इसको रोकने का प्रोसेस करने वाला होता है उससे पहले तो ये गायब हो जाएगी। समझ में आई बात? तो इसका मतलब इसके अंदर क्या है, बूस्ट ग्लाइड फ्लाइट प्रोफाइल होती है, जिसकी वजह से ये बैलिस्टिक मिसाइल रोधी प्रणाली कोई भी हो उसे धोखा देने में सक्षम है। इसी के साथ ये के फोर मिसाइल जो है हमारी कंप्लीट होती है। इसे इसके बाद में जो सागरिका मिसाइल है या जो के फिफ्टीन मिसाइल थी उसका जमीनी संस्करण जो शौर्य मिसाइल है उसके बारे में बात करते हैं। किसके बारे में? शौर्य मिसाइल के बारे में बात करते हैं। जैसा इसका नाम है शौर्य, और राजस्थान जो है वो अलग-अलग जितने भी महान योद्धा हुए उनके शौर्य की गाथाओं का तो एक इतिहास है राजस्थान का। तो हमने जो है एक शौर्य मिसाइल की बात करना तो बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि राजस्थान का जब हम बात करते हैं तो शौर्य तो हर जगह देखने को मिलता है। तो फिर भारत देश में अगर राजस्थान राज्य है तो क्या भारत में शौर्य मिसाइल नहीं होगी? होगी। और शौर्य मिसाइल है तो इसका कार्य भी शौर्य पूर्वक ही होगा, यानी शौर्य जैसा ही होगा। देखो क्या है, ये तो थोड़ा सा ऐसे ही आपको जो है बताया है, ऐसा कोई इसमें याद रखने वाली बातें नहीं है। देखो शौर्य, ठीक, चलिए अब शौर्य के बारे में अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले ये कैसी है, तो यह सतह से सतह पर वार करने वाली मिसाइल है। ठीक, ये कैसी मिसाइल है, तो ये एक I R B M missile है। अब इसका मतलब I R B M आ गया, सीधा सीधा ये बैलिस्टिक मिसाइल है और इसकी रेंज का भी पता चल गया। तो इसकी रेंज कितनी है, तो इसकी जो परास है वो परास है आपके 700 किलोमीटर। ठीक, इसका जो पहला परीक्षण किया गया था वो कब किया गया, तो पहला परीक्षण अब देखिए इसका जो पहला परीक्षण किसका, शौर्य मिसाइल का, वो किया गया था 2004 के अंदर। कब किया गया था? 2004 में यह पहला परीक्षण किया गया और इसके अंदर दो चरण वाला इंजन होता है। कितने चरण वाला? दो चरण वाला। और दोनों ही चरणों के अंदर कौन से ईंधन का, द्रव या ठोस, तो दोनों में ही ठोस प्रणोदक काम में लिया जाता है। ठीक, तो ये बात आपको याद रखनी है कि जो शौर्य मिसाइल है वो सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल है। ये एक आईआरबीएम मिसाइल है, इसकी रेंज 700 किलोमीटर है। इसका पहला परीक्षण 2004 के अंदर किया गया था और यह जो है दो चरण वाली मिसाइल है जिसके अंदर दोनों ही चरणों में ठोस प्रणोदक का उपयोग होता है। तो इसी के साथ जो हमारी शौर्य मिसाइल है वो यहाँ पर समाप्त होती है। शौर्य मिसाइल के बारे में आपको इतना ही याद रखना है। और एक पॉइंट मैंने पहले ही लिखवा दिया कि जो सागरिका मिसाइल है या जो के फिफ्टीन मिसाइल है उसी का जमीनी संस्करण जो कहलाता है वो शौर्य मिसाइल कहलाता है, क्योंकि कई बार ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं जिसमें एक दो अलग-अलग मिसाइलों को मिक्सअप किया जा रहा हो। ठीक, तो ये आप नोट डाउन कर लीजिए शौर्य मिसाइल के बारे में। इसके बाद में आपने जिस के बारे में ज्यादा नाम सुन रखा है, जब वह मिसाइल आई थी तो हमारे न्यूज चैनल पर भी बहुत ज्यादा वायरल हुई, हमारे अखबारों के अंदर भी उसके बारे में बहुत ज्यादा आया था। सर हाँ आया तो था, कुछ कुछ आया था ना। अरे हाँ बिल्कुल सही बात है, ब्रह्मोस मिसाइल। कौन सी? ब्रह्मोस। और जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो एक काफी खतरनाक मिसाइल है। इसके बारे में अब हम जानेंगे कि यह ब्रह्मोस मिसाइल जो है वो क्या है। और ये ब्रह्मोस जो है वो भारत के अंदर तो ब्रह्मपुत्र और रूस के साथ में जब मिलकर बनाई है तो रूस की एक नदी है मस्कवा। कौन सी? मस्कवा। तो मस्कवा और भारत की ब्रह्मपुत्र, इन दोनों के नाम, ये दोनों नदियां हैं, इन नदियों के नाम को मिला करके भारत के अंदर एक नई प्रकार की मिसाइल रूस ने हमें प्रदान करी, वो है ब्रह्मोस मिसाइल। ठीक, उसके बारे में अब हम बात करते हैं। तो सबसे पहले आप लिखेंगे ब्रह्मोस मिसाइल। ठीक, चलो तो नेक्स्ट कौन सी है? ब्रह्मोस। देखिए अब इसके बारे में समझते हैं कि ये है क्या। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये एक क्रूज मिसाइल है और भारत और रूस के द्वारा विकसित किया जा रहा है। तो पहला पॉइंट लिखेंगे, भारत और रूस के द्वारा, भारत और रूस के द्वारा, ठीक, द्वारा विकसित की गई, भारत और रूस के द्वारा विकसित की गई, विकसित की गई सुपरसोनिक, कैसी? सुपरसोनिक। अब ये सुपरसोनिक है तो इसका मैक नंबर कितना होगा वो आपको कमेंट करके बताना है। तो सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। कैसी मिसाइल है? क्रूज मिसाइल है। ठीक, ये बात हमें याद रखनी है। इसी के साथ मैं आपको बता दूं, जैसा इसका नाम है ब्रह्मोस, तो यहां पर इसके अंदर जो ब्रह्मपुत्र है, ब्रह्म जो आ रहा है, देखो वो तो आ रहा है ब्रह्मपुत्र नदी से, और ब्रह्मपुत्र नदी कहां पर है? तो भारत में बहती है। और जो इसमें अश पीछे का जो श आ रहा है वो मस्कवा नदी के नाम से आ रहा है। कौन सी नदी के नाम से आ रहा है? मस्कवा नदी के नाम से आ रहा है। ये जो मस्कवा नदी है ये कहाँ बहती है? तो ऑब्वियस सी बात है कि जब ब्रह्मोस मिसाइल को भारत और रूस के द्वारा विकसित किया जा रहा है, जो एक सुपरसोनिक और क्रूज मिसाइल है, तो सीधी सी बात है कि ब्रह्मपुत्र नदी भारत की है तो मस्कवा नदी कहाँ की होगी? रूस की होगी। इन दोनों के नाम से ही यह नया नाम ब्रह्मोस जो है निकाला गया है। तो आप इसे एक बार नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम इसके बारे में बात करते हैं आगे की तरफ। ठीक है, देखिए अब अब बात आ जाती है, क्या सर ये जो है अभी बनाई गई है या अभी ही ऐसा हुआ है या इसके क्षेत्र में नहीं? ऐसा है कि बात है 12 फरवरी 1998 की, यानी 1998 की। ठीक है, अब 12 फरवरी 1998 के अंदर भारत में तो डीआरडीओ और रूस के अंदर एक है हमारा एनपीओ, उन दोनों के द्वारा मसीनो स्त्रोयेनिया, क्या मसीनो स्त्रोयेनिया के बीच में जो है क्या हुआ था, तो एक समझौता हुआ था। ठीक है, तो भारत का क्या है डीआरडीओ और रूस का क्या है एनपीओ, है न, क्या एनपीओ और मसीनो स्त्रोयेनिया, ठीक, मसीनो स्त्रोयेनिया, इनके बीच में एक समझौता हुआ और उस समझौते के तहत जो है एक नई एरो स्पेस का गठन किया गया और उस एरो स्पेस का नाम ही था ब्रह्मोस एरो स्पेस। और वहीं से इस ब्रह्मोस मिसाइल की हम कह सकते हैं कि नींव रखी गई थी। ठीक है, तो लिखेंगे कि 12 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, 1998।
लिखिएगा 12 फरवरी उन्नीस सौ अठानवे, नाइनटीन नाइनटी एट को भारत में, को भारत में तो अपने डीआरडीओ था, भारत में डीआरडीओ और रूस की तरफ से है रूस के एनपीओ, आईपीओ नहीं, एनपीओ, ठीक है। तो रूस के एनपीओ मशीनो स्त्रोयेनिया, मशीनो स्त्रोयेनिया के बीच, के बीच एक समझौते के तहत ब्रह्मोस एरोस्पेस, क्या? ब्रह्मोस एरोस्पेस का गठन किया गया। ठीक, चलो इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट हम इसके बारे में लिखेंगे कि इसके अंदर दो चरण वाला इंजन होता है, जिसमें एक में तो ठोस ईंधन का उपयोग किया जाता है और दूसरे में द्रव ईंधन, ठीक है। जबकि इसके अंदर दूसरे चरण की अगर मैं बात करूं तो वहां पर रैमजेट प्रणोदन तंत्र जो होता है उसका भी उपयोग किया जाता है। ठीक, अगर इसके रेंज की बात की जाए तो इसकी रेंज कितनी है पहले वो लिख लीजिए। तो इसकी रेंज है 300 किलोमीटर। ठीक, इसी के साथ में जैसा कि मैंने बताया ये कैसी मिसाइल है, तो ये दो चरण वाली है। ठीक, दो चरण। अब दोनों चरण में अलग अलग है, एक में ठोस व दूसरे में द्रव ईंधन। इसी के साथ और भी इसमें एक पॉइंट याद रखना है कि दूसरे चरण में, दूसरे चरण में रैमजेट, क्या दूसरे चरण में रैमजेट प्रणोदन तंत्र, रैमजेट प्रणोदन तंत्र का, प्रणोदन तंत्र का, प्रणोदन तंत्र का प्रयोग।
ठीक, चलिए इसी के साथ में ये जो है तीनों सेनाओं के द्वारा उपयोग में लाया जा रहा है, या ये मिसाइल तीनों के द्वारा उपयोग में लाई जा रही है, तो तीनों सेनाओं द्वारा, तीनों सेनाओं द्वारा उपयोग। इसी के साथ में नेक्स्ट आगे लिखेंगे कि यह जो है बेसिकली जमीन से भी उड़ाई जा सकती है या जमीन से भी इसे प्रक्षेपित किया जा सकता है। जमीन के बाद में हवा से भी इसे प्रक्षेपित किया जा सकता है, और हवा से नहीं चाहते हैं तो हम इसे पनडुब्बी से भी प्रक्षेपित कर सकते हैं, तो पनडुब्बी से भी कर सकते हैं। और इसी के साथ युद्ध पोतों से, किससे, युद्ध पोत जो होते हैं उन युद्ध पोतों से, ठीक है, तो कहीं से भी प्रक्षेपित कर सकते हैं युद्ध पोतों से से फिर आगे लिखेंगे कि कहीं से भी, कहीं से भी, कहीं से भी प्रक्षेपित कर सकते हैं। ठीक, ये बात हमें याद रखनी है कि यह जो है भाई आपकी एक तो एरोस्पेस की स्थापना कब हुई, वहीं से इसकी नींव रखी। फिर परास तीन सौ किलोमीटर की है, दो चरण है इसमें, ठोस और द्रव ईंधन। दूसरे चरण में रैमजेट प्रणोदन तंत्र का प्रयोग होता है। तीनों सेनाओं का प्रयोग कर सकती है इसका, जमीन से, हवा से, पनडुब्बी से या युद्ध पोतों से, कहीं से भी आप इसे प्रक्षेपित कर सकते हैं। इसीलिए तो तीनों सेनाओं के लिए उपयोगी है। जो चाहेगा थल सेना तो थल सेना जमीन से कर देगी, वायु सेना तो हवा से कर देगी, और नौसेना तो वो पनडुब्बी से कर देगी, और युद्ध पोत जो है वो कर सकते हैं, तो युद्ध पोतों से भी इसका जो है प्रक्षेपण पॉसिबल है। तो ये आप जो है नोट डाउन कर लीजिए जल्दी से जल्दी से जल्दी। चलिए इसी के साथ मैं आपको बता दूं एक छोटी सी और है, और वो मिसाइल है अस्त्र। क्या नाम है उसका? अस्त्र। और ये जो अस्त्र है वो हवा से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल है। ठीक, इसके बारे में तो केवल दो पॉइंट ही याद रखने हैं, तो आप लिखेंगे अस्त्र। पहला पॉइंट, हवा से हवा में मार करने वाली, ठीक, हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। और अगर मैं बात करूं इसके परीक्षण का, यानी इसके टेस्टिंग की, तो परीक्षण की अगर मैं बात करूं तो 2014 के अंदर, कब, 2014 में फाइटर जेट, जिसका नाम आपने बहुत सुना होगा, 2014 में fighter jet Sukhoi, fighter jet Sukhoi, ठीक है, फाइटर जेट सुखोई तीस एम के आई, थर्टी एम के आई, ठीक, सुखोई थर्टी एम के आई से इसका परीक्षण किया गया, ठीक, तो से क्लियर। ये अस्त्र के बारे में आपको याद रखना है कि हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। और प्रक्षेप, अगर इसके परीक्षण की बात की जाए तो 2014 में फाइटर जेट था सुखोई थर्टी एम के आई, उससे इसका प्रक्षेपण किया जाता था, ठीक। चलिए इसको नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद में नेक्स्ट देखिए जो इंपॉर्टेंट है वो है निर्भय। कौन सी है? निर्भय मिसाइल, जिसके बारे में अपन ने आगे भी बात करी थी, इसका नाम आ चुका है ना आगे, बिल्कुल। क्रूज मिसाइल का उदाहरण जब दिया था तब मैंने बताया था कि ये निर्भय मिसाइल जो है वो क्रूज मिसाइल ही है। जल्दी से इसको नोट डाउन करिए, फिर इसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए निर्भय मिसाइल की अगर मैं बात करूं तो निर्भय मिसाइल जो है बेसिकली डीआरडीओ के द्वारा तैयार की गई स्वदेशी तकनीक से विकसित देश की पहली सबसोनिक, कैसी पहली सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। तो सबसे पहले याद रखना ये स्वदेशी है, डीआरडीओ के द्वारा तैयार की गई है। तो लिखेंगे डीआरडीओ के द्वारा या डीआरडीओ द्वारा स्वदेशी तकनीक, स्वदेशी तकनीक से विकसित पहली, सबसे पहली है ना, तो विकसित पहली सबसोनिक, सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। क्लियर? ये बात हमें याद रखनी है। इसके परीक्षण की अगर मैं बात करूं तो इसका जो सफल परीक्षण किया गया था पहला, वो किया गया था 17 अक्टूबर 2014। कब? तो 17 अक्टूबर 2014 में जो है इसका सफल परीक्षण किया गया निर्भय मिसाइल का। ठीक है, अगर इसके रेंज की बात की जाए तो इसकी रेंज जो है वो 800 से 1000 किलोमीटर तक है। ठीक, कितनी है? 800 से 1000 किलोमीटर तक। इसके अंदर भी जो तंत्र लगा होता है या इसके सिद्धांत की बात करें तो वो क्या है? तो तंत्र या सिद्धांत, तो इसमें भी वही है, दागो और भूल जाओ। एक और कौन सी थी, कल बताई थी, बताना मुझे कमेंट करके। ठीक है, तो दागो और भूल जाओ, दागो और भूल जाओ, इसका जो है सिद्धांत यही है। किसका? निर्भय मिसाइल का सिद्धांत यही है। और इसके अंदर जो आपका इंजन लगा हुआ है वो कौन सा है? टर्बो फैन इंजन इसके अंदर लगा रहता है और ठोस प्रणोदक पर आधारित है। तो आप लिखेंगे टर्बो फैन इंजन तथा टर्बो फैन इंजन तथा ठोस प्रणोदक, ठोस प्रणोदक पर आधारित। ठीक, ये है निर्भय मिसाइल, जो कि आपको इसके बारे में इतनी डिटेल्स याद है तो आपके लिए सफिशिएंट है। क्या क्या याद रखेंगे? डीआरडीओ के द्वारा स्वदेशी तकनीक से जो विकसित की गई पहली सबसोनिक क्रूज मिसाइल है भारत की, वो है निर्भय। इसके रेंज की बात की जाए तो 800 से 1000 किलोमीटर। परीक्षण की बात की जाए यानी टेस्टिंग की बात की जाए तो 17 अक्टूबर 2014 को। इसका जो सिद्धांत है, तंत्र इसमें जो लगा हुआ है वो कैसा लगा हुआ है, तो दागो और भूल जाओ। और इसके अंदर टर्बो फैन इंजन लगा हुआ है और ठोस प्रणोदक पर आधारित ये मिसाइल है। तो मुझे उम्मीद है कि मेरे प्यारे सभी दोस्तों, भाइयों, बहनों और विद्यार्थियों को आज की क्लास पसंद आई होगी। यदि आपको आज की क्लास पसंद आई है तो हमें आपसे और कुछ भी नहीं चाहिए, केवल और केवल आप वीडियो को लाइक एंड शेयर करना जरूर। ठीक है, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली क्लास में।